चैनल। तो मैं आज आपको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के द हिंदू के शॉर्ट नोट में आपको क्या क्या मेंशन करना है ये बताने वाली हूँ। चलिए देखते हैं। पहला हमारा है वन वेब सैटेलाइट से रिलेटेड, ठीक है। तो वन वेब सैटेलाइट से रिलेटेड है, इसके बारे में हमें जानना है। पहले तो हमें ये जानना है कि ये एक जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट है, ठीक है। अब कैसे पता करेंगे कि जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट है? जब भी लोअर, जब भी लो अर्थ ऑर्बिट की बात हो लियो की और पोलर ऑर्बिट की, तो वो हम जान जाएंगे कि ये जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। लियो यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट और पोलर ऑर्बिट की बात हो तो वो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट होता है, ठीक है। अब इसमें प्लान किया गया है 648 सैटेलाइट इंटरनेट कॉन्स्टिलेशन के लिए प्लान किया गया है और इसका गोल है प्रोवाइड करना ग्लोबल ब्रॉडबैंड इंटरनेट सर्विस, ठीक है। क्या प्रोवाइड करना है इसका goal? Global broadband internet service by end of 2023, कि मतलब 2023 के लास्ट तक global broadband internet service provide करना। अब इसके बाद जान लो एक बैंड की यहाँ पे बात हो रही है जो कि है के यू बैंड, ठीक है। कू बैंड भी कह सकते हो याद करने के लिए, या के यू बैंड होता है जो कि रेडियो फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम होता है, इसमें यूज़ हुआ है, ठीक है। और ये जो L V M three M two जो ये सैटेलाइट है वो डेडिकेट करता है कॉमर्शियल मिशन को, किसके लिए? थ्रू कॉमर्शियल मिशन थ्रू किसके थ्रू करता है? एन एस आई एल के थ्रू करता है, ठीक है, ये याद रखना है। और एक चीज़, ये फर्स्ट मल्टी सैटेलाइट मिशन है जिसमें 36 वन वेब सैटेलाइट को जियो सॉरी 36 वन वेब सैटेलाइट को लियो में भेजा जाएगा, यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट में, और ये लॉन्च करेंगे, will be launch 36 one web satellite, ठीक है, लियो में, लो अर्थ ऑर्बिट में। इसके फीचर्स जान लेते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है फीचर्स। तो ये फर्स्ट कॉमर्शियल मिशन है एल वी एम थ्री का। ये एक फर्स्ट मल्टी सैटेलाइट मिशन है 36 वन वेब सैटेलाइट का, और ये फर्स्ट लॉन्च किया गया है एल वी एम थ्री कहाँ पे? लियो में, लो अर्थ ऑर्बिट में। और देखो ये सारी फर्स्ट की बात हो रही है कि फर्स्ट, इसमें फर्स्ट फर्स्ट क्या क्या हुआ है, पहली बार क्या क्या हुआ है। फर्स्ट इंडियन रॉकेट है जो कि 6 टन पेलोड का है, और ये first N S I L mission है एल वी एम थ्री में, ठीक है। और फर्स्ट वन वेब मिशन है N S I L D O S का, ठीक है। तो ये फीचर्स भी याद रखने हैं, मतलब ये हमारा वन वेब सैटेलाइट का हुआ, उसका फीचर हुआ। नेक्स्ट हम देखेंगे, देखो आज हमारा दिल्ली डिक्लेरेशन एडिटोरियल में जो फर्स्ट वाला हमारा दिया था उसमें आप अंदर मैंने उसमें हाईलाइट करके भी बताया है आपको, Analysis में जाके देखोगे तो वहाँ मैंने हाईलाइट किया है दिल्ली डिक्लेरेशन की वहाँ पे बात की गई है, तो मैंने बोला था कि इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, तो ये हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे।
Delhi declaration, India decision to host UNSC counter terror terrorism committee CTC. तो इंडिया ने डिसीजन लिया है होस्ट करने के लिए यूएनएससी सीटीसी को, ठीक है। अब देखो इन दिल्ली सीटीसी फोकस, मतलब जो दिल्ली में काउंटर टेररिज्म कमेटी होगी, काउंटर टेररिज्म कम्युनिटी जो दिल्ली में होस्ट करने वाली है यूएनएससी की, उसमें फोकस क्या क्या रहेगा। ऑनलाइन रेडिकलाइजेशन की बात होगी टेरर रिक्रूटमेंट में, टेरर फाइनेंसिंग की बात की जाएगी क्रिप्टो करेंसी में, वर्चुअल एसेट से रिलेटेड डिस्कशन होगी, अनमैन्ड एरियल सिस्टम की बात की जाएगी और इसमें इंक्लूड किया जाएगा ड्रोन फॉर टेरर स्ट्राइक, कि टेरर स्ट्राइक करने के लिए ड्रोन का भी यूज़ किया जाएगा। एयर स्ट्राइक हुआ था एक तो आपको याद होगा, पर इसमें यहाँ ड्रोन की बात की जा रही है टेरर स्ट्राइक्स के लिए। और ट्रांसपोर्टिंग ड्रग्स एंड आर्म्स जो होते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट करते हैं ड्रग्स एंड आर्म्स बॉर्डर के थ्रू, उसकी बात यहाँ पे की जाएगी। और क्राउड फंडिंग जो की जाती है उसकी भी यहाँ पे बात होगी। इसके बाद हमें दिल्ली डिक्लेरेशन के बारे में कुछ चीज़ें जाननी है। दिल्ली डिक्लेरेशन है countering the use of new and emerging technology for terrorist purpose. अब जो हमारे यहाँ पे दिल्ली डिक्लेरेशन जो इंडिया ने डिसाइड किया है होस्ट करने के लिए, उसमें ये बात की जाएगी कि जो यूज़ किया जा रहा है न्यू और इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ को टेररिस्ट पर्पस के लिए, ठीक है, इसकी बात की जा रही है। C T C adopted Delhi declaration, ठीक है, तो जो सी टी सी है उन्होंने अडॉप्ट करा है दिल्ली डिक्लेरेशन को, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ और भी याद रखने की बात है, जो सीटीसी है उन्होंने अडॉप्ट कर लिया है कि जो हम दिल्ली डिक्लेरेशन में ये मुद्दा रखा गया कि use of new and emerging technology for terrorist purpose, तो उसको उन्होंने अडॉप्ट किया और उसके से रिलेटेड वो काम करेंगे, ये चीज़ है। अब यूएनएससी और सीटीसी के बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन हमें देख लेनी है कि क्या क्या चीज़ें हैं। UNSC United Nation Security Council and CTC, ठीक है, दोनों के बारे में बात करना है। ये इस्टेब्लिश किया गया सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1373, ठीक है, ये इस्टेब्लिश किया गया सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन में 1373, ठीक है, ओके। अब वन मिनट, तो ये रेजोल्यूशन आया, फिर उसके बाद ये जो है इस्टेब्लिश किया गया, ठीक है, ये याद रखना है। दूसरा, ये अडॉप्ट किया गया 28 सितंबर 2001 को, ठीक है, और ये आ, किस आ, क्यों हुआ, कब हुआ कि 9/11 जो टेरर अटैक हुआ था यूएस में, ये उस दौरान ये चीज़ डिसाइड किया गया। और ये जो कमेटी है इसमें ऑल 15 जो सिक्योरिटी काउंसिल मेंबर हैं, ठीक है, इसमें।
फिर दूसरा हमारा है प्लेजर डॉक्ट्राइन कॉन्सेप्ट को लेके हम पहले बात किए थे, याद है हमने ये डिस्कस किया था, पर आज हमें थोड़ा सा ऐड करना है, ये जो पिंक वाले से है। पुंछी कमीशन क्या कहती है? पुंछी कमीशन रिव्यू करती है सेंटर स्टेट रिलेशन को और ये रिकमेंड करती है कि government should not be burden with role of chancellor, कि गौर जो गवर्नर है उसको हम बर्डन नहीं कर सकते हैं रोल ऑफ चांस की रोल ऑफ चांसलर, जैसे यूनिवर्सिटीज़ में चांसलर बनाए जाते हैं उस रोल से हम उसको बर्डन नहीं कर सकते, तो ये चीज़ बस ऐड कर लेनी है, ठीक है। और आर्टिकल 64(1 में minister shall hold office during pleasure of governor, ये याद रखना है। आगे आएंगे। अब दूसरा हमारा आईआर से रिलेटेड जीएस पेपर 2, इसमें है US national security strategy NSS की बात की जा रही है। तो इसमें है all US president mandated by Goldwater Nichols Department of Defense Recognition Act 1986 के अंडर ये ब्रिंग करते हैं आउट there NSS यानी कि नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी। इसमें क्या होता है, एग्जीक्यूटिव विजन होता है नेशनल सिक्योरिटी का लेजिस्लेटिव को लेके। अब इसमें देखो याद रखनी है बातें, एंड जो एनएसएस का three main fulcrum of US strategy है, जिसमें है इन्वेस्ट करना, बिल्ड करना और मॉडर्नाइज करना। तीन चीज़ें हैं, एक तो इन्वेस्टमेंट पे फोकस किया गया, एक बिल्डिंग पे फोकस किया गया, एक मॉडर्नाइज पे फोकस किया गया। नेक्स्ट हमारा है एनएसएस के बारे में कुछ चीज़ें। देखो एनएसएस क्या कह रही है, एनएसएस का कहना है कि जो रशिया है वो डाउन ग्रेडेड होगी, ठीक है, रशिया डाउन ग्रेडेड होगी, उसकी इकोनॉमी डाउन ग्रेड होगी, मिलिट्री सॉफ्ट पावर और जो इन्फ्लुएंस है ग्लोबली वो आगे चल के डाउन ग्रेड होगा। और उसने आइडेंटिफाई किया है कंट्रीज़ जैसे कि जापान और इंडिया, वो फिल करेंगे एमर्जिंग गैप को, जो गैप क्रिएट होगा उसको फिल करेंगे जापान एंड इंडिया। वो एक उसका आइडेंटिफिकेशन वो दे रही है एनएसएस जो यूएस की है वो। अब इसमें एक बात और की जा रही है, एनएसएस ने हिंट किया है इंडिया के पॉसिबल इंटीग्रेशन को लेके कि जो ग्लोबल फोरम है जी सेवन, हो सकता है उसमें इंडिया जो हो वो इंटीग्रेट हो इन फ्यूचर। अब इंडिया की पार्टनरशिप इंडो पैसिफिक में भी जो है access as critical in building, जैसे कि बात की जा रही है रिजिलियंट और म्यूचुअल इन्फोर्सिंग रिलेशनशिप को बढ़ाने के लिए इंडो पैसिफिक पे, और क्वाड का मेंबर भी है इंडिया, जैसे कि और क्वाड के मेंबर्स चार कंट्रीज़ हैं, Australia, India, Japan and US. तो उसमें भी इंडिया की एक अच्छी खासी भागीदारी है और उसमें बहुत अच्छा खासा पार्टिसिपेट करती है, तो वो ये पैसिफिक पे, ठीक है। तो ये था आज का द हिंदू का Analysis. पसंद आए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.